क्यों गया है, ये सबसे बड़ी चीज़ है। तो दोस्तों हम जानते हैं, फिर से वही बात है कि भारत जो है वो कृषि प्रधान देश है और भारत अगर कृषि प्रधान देश है तो भारत में कृषि प्रधानता को बनाए रखना है। कृषि प्रधान देश है, लेकिन किसान का हम क्या देखते हैं कि जो मूल आय है वही वापस नहीं आ पा रहा है। तो ISRO का ये प्रस्ताव जो है वो क्या है कि देश में जो भी किसान हैं उन किसान की भूमि पर किस प्रकार का उत्पादन हो सकता है, है ना, कृषि की भूमि जो है वो कैसी है, उसकी अच्छी समझ हो सके और कम से कम दो सैटेलाइट को हम क्या करें, इसके लिए जो है डेडिकेट कर दें, इसके लिए समर्पित कर दें कि जो कृषि कार्यों का विस्तृत अध्ययन करने में जो है वो मदद करेगा। फसलों का पूरा अनुमान लग जाएगा कि ये जो फसल बोया गया है इस फसल के आधार पर ये एक अनुमान लग जाएगा कि उत्पादन जो है वो कितना होगा, ठीक है ना, पहला चीज। दूसरा चीज, ये सैटेलाइट ही आपको ये बता देगा कि उस आसपास के क्षेत्र में या उस फसलों में कोई कीटनाशक अगर लग रहा है तो इसकी जानकारी मिल जाएगी। तो कीटनाशक की जब जानकारी मिल जाएगी तो आपको, है ना, जैसे कि आप समझ लीजिए कि बीच में हमने देखा था टिड्डों का जो है, तो पहले से जो है जानकारी मिल जाएगी तो क्या होगा कि भैया उसके लिए जो कीटनाशक यूज करना है, ठीक है। मिट्टी किस प्रकार की है, उस मिट्टी में कौन सा जो आपका, अगर हम बात करें, जैसे कि मान लीजिए आप लोग मिट्टियों में कहते हैं ना कि इस मिट्टी में जो है पोटेशियम की कमी है, इसमें डैप का खाद, इसमें यूरिया डालो, तो वो पहले ही बताएगा कि फलाना जो, अगर जैसे हमने बात किया ना लल्लू कल्लू राम मोहन श्याम, इन सब की जो खेत है, वो पहले ही बताएगा कि देखो भैया लल्लू का खेत जो है उसमें बहुत ज़्यादा तुमको यूरिया डालने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा पोटाश डालने की जरूरत नहीं है, है ना, ठीक है, ठीक है, बहुत ज़्यादा तुम ये नाइट्रोजन फाइट्रोजन ये सब जो भी होता है आप मत डालो, है ना, उसका ठीक है। तो इससे क्या होगा कि बहुत ज़्यादा जब हम रसायनों का प्रयोग नहीं करेंगे तो दिक्कत भी नहीं आएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा आप रसायनों का प्रयोग करते हैं तो फसलों के गुणवत्ता के ऊपर जो है वो कोई ना कोई प्रभाव पड़ता है। तो मिट्टी किस प्रकार का है, मिट्टी का जो है ना सॉइल हेल्थ कार्ड योजना के बारे में आपको याद है ना कि इसके पहले सॉइल हेल्थ कार्ड योजना लाई गई थी। अब सॉइल हेल्थ कार्ड योजना के तहत क्या था कि आपको अपनी जमीन की मिट्टी को ले जाकर टेस्ट कराना पड़ता था और हर जगह लैब टेस्ट की सुविधा नहीं है। हो सकता है अगर मैं आपसे कहूँ कि क्या आपके क्षेत्र में जो है वो सॉइल हेल्थ कार्ड को नापने का, तो हो सकता है आप कहेंगे सर हमारे यहाँ तो कुछ है ही नहीं ऐसा। लेकिन जब सैटेलाइट जब इस पे होगा तो वो हेल्थ कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो सैटेलाइट ही जो है वो मिट्टी का हेल्थ बता देगा कि इस क्षेत्र की मिट्टी के लिए क्या-क्या किया जाए और उस आधार पर सरकार जो है उस क्षेत्र में जो है वो काम करेगी, ठीक है ना। उसके बारे में बात जो है वो सरकार को पहले ही समझ में आ जाएगा कि सूखा पड़ने वाला है, कुछ पड़ने वाला है, उस प्रकार की योजना जो है वो बन जाएगी, ठीक है ना। तो हम ये भी जानते हैं कि दोस्तों जब समर्पित उपग्रह के बारे में बात किया जा रहा है, ISRO ने क्यों कहा कि हमें डेडिकेटेड जो है वो सैटेलाइट चाहिए, क्योंकि देखो दोस्तों कृषि खेती के बारे में अगर हम बात करें तो कुछ दिनों या कुछ सप्ताह का तो है नहीं, कोई भी खेती अगर आप देखोगे सब भारत में हम कृषि के बारे में बात करें तो तीन फसल चक्र आपको पता है, है ना, रबी, खरीफ और जायद, ठीक है। अब रबी, खरीफ, जायद को अगर करोगे तो आप बारह महीने में अगर आप देख रहे हो तो एवरेज आप मान के चलो कि साढ़े तीन से चार महीने का एक आपका जो है वो फसल चक्र है, चाहे रबी का हो, चाहे खरीफ का हो, चाहे जायद का हो। तो यानी कि साढ़े तीन से चार महीना उस कृषि क्षेत्र में कैसा काम चल रहा है, इसको मापने के लिए जो है वो एक ऐसा सैटेलाइट चाहिए जो कि इसी के ऊपर पूरा का पूरा फोकस है, यानी कि लगातार वो उस क्षेत्र की जो है निगरानी कर रहा है। और हमारे पास ऐसा कोई उपग्रह है नहीं कि जो लगातार जो है वो कृषि के क्षेत्र की निगरानी करे, है ना। स्पेशली जो उसका काम ही है कि भैया तुमको कृषि क्षेत्र देखना, बाकी कुछ नहीं देखना है, ठीक है ना। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो सोमनाथ महोदय हैं, जो कि ISRO के जो चीफ हैं, उन्होंने सीधे सीधे कहा कि हम क्यों ना इस क्षेत्र में काम करें जिससे कि हमारा जो निर्भरता है किसी दूसरे देश पे खाद्यान्नों को लेकर वो निर्भरता जो है वो कम हो, ठीक है। और दूसरा, जो भी टेक्निकली रूप से हम कृषि के क्षेत्र में कमजोर हैं उसको हम क्या करें कि कृषि क्षेत्र को जो है कम, जो भी टेक्निकली उसको ISRO जो है वो हेल्प करेगा कृषि विभाग को कि आप ये काम कीजिए, ठीक है ना। ISRO ने इसके अलावा एक और भी बात कही, इस बात पर हम आते हैं, है ना। ये देखिए आपका जिस प्रकार से ये आईआरएस के बारे में बात कर, रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, ठीक है। तो मान लीजिए वहां सैटेलाइट है और सैटेलाइट जो है इस जो एंटीना लगा है इसके पास मैसेज भेजेगा और जो भी स्टेशन होंगे वहां जो है इसके बारे में जानकारी जो है वो दे दी जाएगी, ठीक है। इसके अलावा Indian remote sensing satellite system is currently the world largest fleet of remote sensing satellite for the civilian use, ठीक है ना। तो भारत का जो रिमोट सेंस, सेंसिंग सैटेलाइट है, जिस आईआरएस के बारे में मैं बात कर रहा था, जो आप अपने देख रहे हैं, तो ये कहा जा रहा है कि भारत का जो है वो सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा अगर हम बात करें तो सिविलियन यानी कि नागरिकों को यूज में आने वाला है। तो this satellite enable mapping, studying, monitoring, management of multiple national resources like drinking water, land, agriculture, forest, geology, oceans, environment and more more more, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं कि इन सारे क्षेत्रों में जो है वो काम कर रहा है, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो बात किसकी हो रही है, बात हो रही है अर्थ ऑब्जर्वेशन के बारे में, है ना। तो भू प्रक्षेप प्रेक्षण प्रक्षेपण के बारे में बात जो हो रही है, तो ISRO ने जो सुझाव दिया वो क्या कहा है कि हमें क्या करना है कि एक अर्थ ऑब्जर्वेशन काउंसिल जो है उसकी स्थापना की जाए, करनी होगी। और ये अर्थ ऑब्जर्वेशन काउंसिल जो है अभी तो हम इंडिया के लेवल पे, लेकिन फिर हम कोशिश करेंगे कि वर्ल्ड लेवल पे जो है एक ऐसी काउंसिल बने जिस काउंसिल के माध्यम से हम क्या करें कि पृथ्वी पर किस किस प्रकार की समस्याएं आ रही हैं, केवल भारत की नहीं पूरे विश्व पर, उन सभी का डाटा हम लिया जाए और उस डाटा का जो हम विश्लेषण करें, उसका अवलोकन करें, ठीक है ना। और इसको मिलकर जो है हम एक सेंट्रलाइज विंग बनाएं और मिलकर इन समस्याओं को दूर करने का जो है प्रयास करें, ठीक है ना। तो ये सारे जो चीज हम जो है वो हम करेंगे और इस सारा चीज अगर हम करेंगे तो इससे जो है वो क्या होगा, बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। इसके अलावा फिर उसके बाद एग्रीकल्चर जो है वो सेंसस के बारे में बात की गई है, ठीक है ना।
कि एग्रीकल्चर सेंसस होता क्या है, तो आप जानते हैं कि एग्रीकल्चर, जैसे कि हम अपना सेंसस पॉपुलेशन के बारे में हम मानव जनसंख्या का सेंसस करते हैं ना, है ना, जिसमें हम देखते हैं कि कितने पुरुष हैं, कितने महिला हैं, कितने अभी पैदा हुए हैं, कितने मर गए हैं, उनका सब डेटा रहता है। तो उसी के प्रकार से अगर हम बात करें दोस्तों, तो भारत में कृषि जनगणना जो है वो केंद्रीय कृषि मंत्रालय के द्वारा जो है कराई जाती है, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि कृषि अर्थव्यवस्था का जो भी डेटा होता है उस डेटा को एकत्र कर लिया जाता है और आगे आने वाले जो पांच वर्षों हैं उसमें जो है उसके लिए जो है उसको यूज किया जाता है, एक्सरसाइज किया जाता है कि कौन-कौन से संकेतक हैं। जैसे कि कृषि के क्षेत्र में जब हम एग्रीकल्चर का जब हम ये सेंसस करते हैं, जब गणना करते हैं कृषि गणना, तो इसमें कुछ चीज़ों को बेसिक जो है वो ध्यान दिया जाता है। वो ध्यान दिया जाता है कि जो भूमि जोत है उसकी प्रकृति कैसी है, उनका आकार कैसा है, उनका वितरण कैसा है, भूमि उपयोग के आंकड़े कैसे हैं, ठीक है, फसल पैटर्न कैसा यूज किया गया है, इन सारी चीज़ों के ऊपर जो है वो पूरी की पूरी जो है वो बात की गई है, ठीक है ना। अभी हाल फिलहाल में अगर हम एग्रीकल्चर सेंसस के बारे में बात करें, कृषि गणना के बारे में बात करें दोस्तों, तो अभी हाल फिलहाल में 2022 जुलाई में जो है इसकी शुरुआत की गई है और इसके दौरान जो है वो यूज क्या किया गया, स्मार्टफोन का, टैबलेट का जो है उसके माध्यम से जो है वो डेटा को जो है वो संग्रहित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला न्यूज है आपके स्क्रीन पर, ये एक्सप्लेनर कॉलम है आपका, है ना। न्यूज क्या है, how iodine tablets block some nuclear radiation, ठीक है ना। Some countries in Europe have start stockpiling the tablet and pharmacies in Finland began to run low on the pills after the country's health ministry recommendation household buy a single dose in case of emergency, ठीक है ना। तो हम ये देख रहे हैं कि यूरोप की कुछ कंट्रीज में हम क्या देख रहे हैं कि आयोडीन की जो गोलियां हैं उन गोलियों का संग्रहण जो है वो शुरू हो गया है यूरोप के कुछ देशों में, ठीक है ना। आयोडीन की गोलियों को जो है वो स्टॉक करने लगे। अब आपके दिमाग में प्रश्न होगा कि आयोडीन की गोलियों का स्टॉक यूरोप की कंट्रीज में क्यों हो रहा है, है ना, ठीक है ना। तो दोस्तों यूरोप, अभी कुछ दिन पहले आपने देखा फरवरी 2022 में जो है रशिया ने यूक्रेन के ऊपर, रशिया यूक्रेन, यूक्रेन के पश्चिम में आप चल रहे हैं तो आपको सारे के सारे यूरोपियन कंट्रीज देखने को मिलेंगे। कई सारी ऐसे बातें भी सुनने में आई है जिस बात में ये कहा गया है कि परमाणु का जो है वो रिसाव हुआ। अब परमाणु का रिसाव हुआ है तो परमाणु के रिसाव से कहा जा रहा है कि आयोडीन जो है वो परमाणु के रिसाव से बचने में जो है वो ज़्यादा सहयोग करता है। इसी के ऊपर जो है ये पूरी की पूरी रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को हमें समझना है और रिपोर्ट को समझते हुए बात करना है। ये आपको आपके स्क्रीन पर आयोडीन कोई टैब, आयोडीन की टैबलेट है, है ना। लैंग्वेज क्या है मुझे नहीं पता है, ठीक है, लेकिन गूगल के माध्यम से हमने इस टैबलेट को जो है वो डाउनलोड कर लिया है और इस टैबलेट को डाउनलोड करके उसके ऊपर हम आपके साथ जो है वो अध्ययन कर रहे हैं, उस पर हम आपके साथ जो है वो चर्चा कर रहे हैं। देखते हैं भैया क्या है, समझते हैं कि क्या है, ठीक है ना। एक बार क्लासेस के लिंक को जो है वो फटाफट जो है वो शेयर कर दीजिए अपने सारे मित्रों के साथ, और सारे मित्रों के साथ क्लासेस के लिंक को शेयर करके उन्हें भी कह दीजिए कि वो भी जो है वो क्लासेस को जो है वो फटाफट जो है वो ज्वाइन कर लें।
ठीक है ना। अपने सारे मित्रों के साथ जो है वो क्लासेस के लिंक को जो है वो शेयर कर दीजिए और शेयर करने के बाद जो है आप अपने मित्रों को जो है उनको भी कह दीजिए कि वो भी जो है वो क्लासेस को ज्वाइन करें और हो सकता है तो वो भी अपने मित्रों के साथ शेयर कर दें, ठीक है ना। फटाफट जो है आप कर लीजिए, हम लोग जो है क्लासेस को कंटिन्यू करते हैं, क्लासेस को जारी रखते हैं, ठीक है ना। और कैसा लग रहा है बताइए जल्दी जल्दी, है ना। व्हाट्सअप, फेसबुक जो भी स्टेटस है वहाँ आप इसको लगा सकते हैं। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ठीक है। और आज से क्लासेस आप सबकी जो है वो पेड वाली भी जो स्टार्ट हो जाएगी। तो हम लोग आ जाते हैं टॉपिक पर। टॉपिक क्या है? टॉपिक आपको देखने को मिलेगा के कुछ देशों ने पहले से ही जो है किया है आयोडीन की गोलियों का स्टॉक करना, ठीक है ना। फिनलैंड के बारे में हमने न्यूज़ में हमने देखा था, यहाँ फिनलैंड का कुछ कहानी लिखा हुआ था। हाँ, हम क्या पढ़ रहे थे? The Ukraine war in has highlighted fears about nuclear exposure and interest in iodine films, ठीक है ना। ठीक है, तो ये फिनलैंड आपको देखने को मिलेगा। फिनलैंड में जो है ये काम जो है वो सब बहुत तेज़ी से यूरोप की कंट्रीज़ हैं वो उन्होंने क्या किया है, बहुत तेज़ी से जो है इसको स्टॉक करना जो है वो शुरू कर दिया है, है ना। चलिए, तो हम बात कर रहे थे, हम क्या कह रहे थे कि फिनलैंड के कई मेडिकल स्टोर्स में जो है इन गोलियों की जो है वो कमी आ गई है। यूरोपीय देशों में आयोडीन की गोलियों की जो बढ़ी हुई मांग है, इसके बीच में जो सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि परमाणु रिसाव में या हमले होने पर उस पर बचाने पर ये आयोडीन की गोलियां जो हैं वो कितना काम करेगी, कितना कामगार साबित होगी। दोस्तों, पिछले हफ्ते अगर हम बात करें तो कीव सिटी काउंसिल ने घोषणा की और घोषणा किया कि, कि अगर कोई भी परमाणु त्रासदी होती है तो डॉक्टरों के सलाह के आधार पर लोगों को पोटेशियम आयोडाइड की गोलियां जो हैं वो वितरित की। और इसके साथ ही उन्होंने कहा था कि ये गोलियां शहर की दवा दुकानों में उपलब्ध होगी, ठीक है ना। अब प्रश्न ये है, सबसे पहला प्रश्न बात कर रहे हैं, बात यही है कि परमाणु विकिरण यानी कि न्यूक्लियर रेडिएशन के बचाव में ये आयोडीन की गोलियां कितनी ज़्यादा हेल्प है ना। आयोडीन, आपके नमक में आयोडीन है और आयोडीन की बात करते हैं तो घेंघा रोग आपको याद आता है फिर गले में, है ना, पहला चीज। दूसरा दोस्तों, थायराइड का आपने नाम सुना है? थायराइड है ना, गले में कोई एक ग्रंथि होती है जिसके पूरे बॉडी का जो है वो बैलेंस जो है वो इम्बैलेंस हार्मोन, ठीक है ना। तो यूरोपीय देशों में आयोडीन की गोलियों की जो मांग बढ़ी है उसके बीच में कि आखिर वही चीज है किस प्रकार। दोस्तों, पोटेशियम आयोडाइड जिसको कि अगर हम बात करें तो इसका जो वैज्ञानिक फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा वो है के और I, K for potassium, I for iodine, ठीक है ना। तो पोटेशियम आयोडाइड के बारे में बात करें दोस्तों तो पोटेशियम आयोडाइड के बारे में ये कहा जाता है कि एक प्रकार के परमाणु जोखिम के खिलाफ जो है ये एक खास प्रकार का जो है सुरक्षा प्रदान करता है।
दरअसल अगर हम बात करें तो किसी भी परमाणु दुर्घटना में वातावरण में बड़ी मात्रा में हम क्या देखते हैं कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो हैं या रेडियोधर्मी आयोडीन उत्सर्जित हो जाते हैं और ऐसे में आयोडीन की ये गोलियाँ गर्दन में मौजूद जो हार्मोन उत्पादक ग्रंथि होती है जिसको कि हम थायराइड कहते हैं, उसको ये रेडियोधर्मी आयोडीन को लेने से जो है क्या करती है, रोकती है। अब ये रेडियोधर्मी जो भी पदार्थ होता है, जैसे कि अगर मान लीजिए आपके वातावरण में पदार्थ है, अब आप सांस ले रहे हैं या भोजन के ऊपर ये पदार्थ पड़ गए हैं या जल के ऊपर ये पदार्थ पड़ रहे हैं, तो भोजन, दूषित भोजन, दूषित जल या सांस लेने की प्रक्रिया के माध्यम से ये जो वातावरण में रेडियोधर्मी पदार्थ हैं वो आपके शरीर के अंदर, और जैसे ही शरीर के अंदर प्रवेश करेंगे तो थायराइड कैंसर। तो इसी को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ये कहा है कि ये बच्चों के लिए खासतौर से बहुत ज़्यादा खतरनाक है और इसके स्वास्थ्य जोखिम जो है वो कई वर्षों बाद तक भी जो है वो देखते मिलेंगे, ठीक है ना। आयोडीन की गोलियों के बारे में बात करें दोस्तों तो ये गोलियाँ थायराइड को आयोडीन के स्थिर संस्करण से जो है वो भर देगी, जिससे कि रेडियोधर्मी आयोडीन जो है वो अंदर नहीं जा पाएगा। अगर थायराइड पहले ही पोटेशियम आयोडाइड से भरा हुआ है तो हानिकारक आयोडीन को नहीं ले पाएगा। किसी परमाणु दुर्घटना में के बाद जो है वो हम देखते हैं कि ये आपके वातावरण में जो है वो बचा का बचा रह जाता है। इन गोलियों के बारे में बात करें जो कि पोटेशियम आयोडाइड की जो गोलियाँ आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल रही हैं, गोलियाँ जो है बहुत ही ज़्यादा सस्ती होती हैं, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होती और बहुत ही आसानी से दुनिया भर में कहीं भी मिल जाएँगी, है ना। कई सारे देश जैसे अमेरिका के बारे में बात करें तो अमेरिका इसका बहुत बड़ा भंडार जो है इकट्ठा करके रखता है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम बात करें तो एक प्रश्न ये भी उठता है कि क्या पोटेशियम आयोडाइड किसी भी अन्य प्रकार के जो परमाणु हमले होते हैं या रेडियोधर्मी जो खतरे होते हैं उससे भी हमारी रक्षा करती है? क्या परमाणु हमले में भी पोटेशियम आयोडाइड का जो हम यूज करेंगे तो हमारे लिए जो हेल्पफुल होगा? तो एक हम बात करें दोस्तों, एक उदाहरण के रूप में अगर हम एक बात करें कि अगर मान लीजिए कहीं भी परमाणु हमला होता है या परमाणु बम गिरा, ठीक है ना, तो परमाणु जब बम गिरा तो उसमें अलग-अलग प्रकार के जो है रेडिएशंस उत्पन्न होंगे, विकिरण उत्पन्न होंगे। क्यों? क्योंकि जो भी आपके रेडियो परमाणु जो आपका जो विस्फोट हुआ है ना, परमाणु बम गिरा, तो उस वो परमाणु बम क्या करते हैं, रेडियो एक्टिव जो है वो एलिमेंट्स को जो छोड़ते हैं और वो शरीर के कई हिस्से को जो है नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो जो भी स्वास्थ्य अधिकारी जो इससे जुड़े हुए हैं वो स्वास्थ्य अधिकारी जो है इस संदर्भ में चेतावनी देते हैं कि पोटेशियम आयोडाइड जो है केवल कुछ परमाणु जो भी आपके आपात स्थितियों के लिए जो है वो लेने के लिए है, लेकिन अगर हम बात करें तो ये हर चीज़ में जो है वो काम नहीं करेगा, ठीक है ना। और अगर हम बात करें तो मान लीजिए परमाणु हमला होने से पहले या रेडियो एक्टिव उत्सर्जन से पहले ही अगर आप इसको यूज कर लेते हैं तो ये क्या होगा, इसका कोई भी फायदा होने वाला नहीं है, ठीक है ना।